मैं एक ही शौख हर वक्त रखता हूँ हालात जैसे भी हूँ खोटों पर हमेशा मुस्कान रखता हूँ राह में कितनी भी हूँ मुश्किले उसका डट कर सामना भी करता हूँ क्योंकि मुसीबतों पर जीत हासिल करने और अपने साहस से नए जहां की इबारत लिखने वाले उ से सलाम और वो शक्सियते होती हैं बेमिसाल नमस्कार में आपके साथ विभाव पाध्याए और आप देख रहे हैं हमारे खास पेशकश बेमिसाल अपनी मेहनत अपनी लगन अपनी उत्साव अपने जुनौन और अपने खेल से लाखों दिलों पर राज करने वाली इन बेटियों के हुनर को देखने के बाद लोग इन पर फक्र महसूस करते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि जिस जोश और जजबे के साथ ये बेटियां अपनी मंजिल की और बढ़ रही हैं, वो आने वाले वक्त में देश का नाम बुलंदी तक पहुंचाएंगी जरूर। ये बनारस है, यहां सुभा शाम भगवान शिफ की आराधना, मा गंगा की आरती और मस्जद में अजान होती है, ये बनारस की पवित्र धरती गंगा जमुनी तहजीब की अनोखी मिसाल है, यहां सभी धर्मों की लोग मिल जुल कर एक साथ रहते हैं, तो वहीं हम आपको बनारस की इसी खुबसूती, इसी परमपरा और इसी रिवास को आगी बढ़ाने वाली उन बेटियों से मिलवाएंगे, जिन्होंने अपने देश का परचन दुनिया के कोने कोने में अपने ख पर एक कोपी किताब मिलती हैं, उसमें कवर पेज पर कभी प्लेयर्स की फोटो, कभी स्टेफिक प्रिट संपरास की अई, अरज्यून अवाद लेते हुए भी फोटो थी, प्लेयर्स की, और छोटेवी देखते हैं, यह यह नशनल अवाद बहुतियो आई-क्ैचिंग था, मेरे मजब से मैं अक्टिव और खेलना शुरू कि और जब इंटरनाशनल लेवल पर कमपीट करना शुरू किया, और जब मेरे साथ के दूसरी गेम के प्लेयर्स इस्पेशली इंड़िजिल गेम वाले जब यह अवार्ज लेकिया लेने लगए और नाशनल आवार्ज मिलने ल प्रशानती अपने भाई बेहनों में तीसरे स्थान पर है और उन्होंने पांडु पुत्रों में तीसरे स्थान पर आने वाले अर्जुन की तरह ही अपने लक्ष को निशाना बनाया जिससे प्रशानती को अर्जुन अवार्ड और रानी लक्ष्मिबाई वीर्ता पुरुसकार से नवाजा गया कहते हैं एरादों में भर्दो इतनी जान की हर काम्याबी मन्सूर हो जाए होसले हो इतने बुलंद की जिन्दगी से लफ से शिकस्त तूर हो जाए जिन्दगी कहां मिलती है दोबारा यहां वो अपनी जिन्दगी के हर एक खुआप को पूरा करने के लिए शिद्दत से जुटी हुई है जिसका जीता जाकता सबूत है दिवारों पर चमकते यह गुल्डन सिल्वर और प्रॉंच के मैडल्स जो यह तस्दीक कर रहे हैं कि इन बेटियों ने अपने बुलंद इरादों और अपने खेल से कैसे इन्हें इखटा किया है आपको बता दें कि यह पांच बहने हैं लेकिन किसी तारूफ की मोहताज नहीं प्रियंका, दिव्या, प्रशान्ती, आकांग्शा और प्रतिमा इन पांचो बहनों को बनारस में लोग सिंग सिस्टर्स के नाम से बुलाते हैं इन सभी बहनों की खासियत यह है कि इन्होंने देश के लिए बास्केट पॉल खेला है सबसे चौकाने वाली बात यह है कि इन पांचो बहनों ने अपने करियर की शुरवाद बनारस के यूपी कॉलेज बास्केट पॉल कोर्ट से की थी इसकी एक वज़ा ये भी थी कि ये कोर्ट घर से करीब था इन पांचों में सिर्फ प्रियंका ने उत्तर प्रदेश स्टेट टीम के लिए खेला है बाकी सब ही बहनों ने अंतराश्वी इस्तर पर देश का मान बढ़ाया प्रियंका अब नेशनल इंस्टिटूट ओफ स्पोर्ट्स में बास्केटबॉल कोच के तौट पर काम कर रही है तो वहीं दिव्या अंडर 16 इंडियन मेंस बास्केटबॉल टीम की कोच है सारे मेरी सिस्टर खेलने जाते थी सब उनके साथ जाते थे खेलने तो वहाँ पर एक नाथन सर कोच थे हमारे वो उनको सिखाते थे हमने भी खेलना शुरूर किया उन्होंने देखा कि हमारे अंदर टैलेंट है तो उन्होंने हमें सीनिर के साथ खेलना शुरूर किया फिर साही स्पोर्स अथर्टी आफ इंडिया के कोछ थे अमजी सिंग उन्होंने हमें फाइनली बॉइस के साथ खेलाना शुरू किया और जाके हमारे घर पर आके ममी पापा से बात करके उनको कन्वेंस करके उन्होंने पूरा लीड लिया कि बास्किर बॉल में गल्स्टीम भी सिंग सिस्टर्स की जीत पर पूरे देश कुनाज है तो वहीं के माता पिता भी इनकी खाम्याबी पर गर्व महसूस करते हैं उनका कहना है कि उनकी बेटियां बेटों से कम नहीं है उनकी बेटियों ने देश के अलावा विदेशी धर्ती पर भी देश का मान बढ़ाया है मतलब मैं दिन भार इलों के कपड़े जूते सब समयखती रहती थी अद दिन भार मेरा कैसे निकल जाता था मुझे पता निचलता था अब कैसा लगता है फुसी होती है हाँ बिल्कुल का में भी फुसी होती है और फिर आज इलों के मेहनात का फल मिला है तो यह बहुत बड़ी उपलब्दी है हमारे लिए भी इनके लिए भी पास में ही यूपी कालेज था और मार्निंग इबनिंग हम लोग जाते ही थे तो हम तो थोड़ा दूर पदस्थापित थे बैंक काम में तो सुबह साम बेट होती थी बच्चों से कभी कभी वीगली बेट होती थी लेकिन मेरी धर्म पत्नी ने इन तुबहों को वेल क्याड किया, इसमें दोरा नहीं और बच्चे हमारे अंसासित थे अपने जजबात और होस्ले के पंक से आस्मान को छोने के लिलग तो यूँ कम लोगों के दिलों में ही होती है लेकिन अपने हुनर और जुनून से देश के अलग-अलग हिस्सों मिजवा कर अपने खेल से लोगों को अपना मूरीद बनाने वाली इन सिंग सिस्टर्स पर पूरे देश को फक्र है बेमिसाल के लिए वारा नसी से नितीश पांडे के साथ बूरो रिपोर्ट न्यूस एठीन टीम बेमिसाल, बेहिसाब, बेंतहा, बेशुमार, होसली के भरोसी, उची उडान भरने वाले कभी आस्मान का कद नहीं देखते वो सिर्फ अपने ख्वाबों को पुरा करनी और अपनी मंजिल को पानी के जिद के लिए आगे बढ़ते हैं रुकावते कितनी भी हो राहो में वो उसका डटकर सामना भी करते हैं क्योंकि वो हैं बेमिसाल शक्सियत जरा आप भी देखिए कौन कहता है कि आस्मा में सुराख नहीं हो सकता एक पत्थर तो तबियत से उच्छालो यारो जोश और जुनून की यही कहानी लिखने में मश्गूल हैं मिथला के नर्मदेश्वर जा वैसे तो इनके पास काबिलियत भी है और जुनून भी इनके भीतर लगन भी है और कार्य करने की क्षमता भी जी हाँ अपने बुलंद इरादों से पढ़ाई करने वाले और अपने जीवन में सफलता की सींधियों पर चड़ने वाली नर्मदेश्वर कभी पीछे मुड़ कर नहीं देखे क्योंकि उनका जुनून ही उनकी ताकत ही जिसके माध्यम से ही वो आज पी-एम के ड्रीम ट्रोजेक्ट की टीम में शामल हुए है जिसके बाद पूरे परिवार में खुशी का महौल है घर परिवार वाले एक तरफ खुशियां मना रहे हैं तो वहीं नर्मदेश्वार पी-एम के ड्रीम ट्रोजेक्ट में शामिल होने पर गौरवानवित महसूस कर रहे हैं हम लोगों को इतना खुशी है जो हमारे पिरवार इतना गरीबी में ये बच्चा जिस तरह नाम किया है क्या है बुले ट्रेन इसकी नीव कपड़ी और कभ ये आम आदमी के बीच पहुँचेगी इन तमाम सवालों के जवाब भी आपको मिलेंगे और ये भी बताएंगे कि कितने किलोमीटर की दूरी कितने समय में हम तै कर सकते हैं आपको बता दें कि बुलेट ट्रेन की ज्यादतर फंटिंग जापान से लिये जाने वाले 17 बिलियन डॉलर्स यानी खरीब 1,088 अरब रुपए के कर्ज से होगी इस से 500 किलोमीटर की यात्रा करने में अभी लगने वाले 8 घंटे का समय घट कर 3 घंटे का रह जाएगा 750 सीटो वाली स्ट्रेन के अगस्त 2022 तक चलने की उम्मीद है बुलेट ट्रेन एहमदबाद को मुंबई से जोड़े की पूरी दूरी तै करने के दौरान बीच में बरह स्टेशन पड़ेंगे ज्यादतर रास्ता जमीन से उपर यानी के ऐलिवेटेड होका साथ किलो मीटर हिसा समंदर के नीचे बनी सुरंग से होकर जाएका ट्रेन में 750 यात्रियों के बैठने की सुविधा होकी इसकी अधिक्तम गती 350 किलो मीटर प्रती घंचा होकी जो भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेनों की स्पीड से दोगुनी से भी ज्यादा होगी जी हाँ बिहार के मिथिला के रहने वाले तेज तर्रार नर्मदेश्वेर अपने बेमिसाल होसले से काम्याबी की अभारत लिखने को तयार नजर आ रहे हैं और उसके बाद देश के प्रधान मंत्री की सपने को साकार करने वाली टीम में चॉयन के बाद उनकी बूढ़ी दादी की आँखों की रोशनी की चमक बढ़ चुकी है बच्पन से आँगे देनों जीव कहियो फायल टायल ने चलके अही ठाम सो पढ़ाया दिखाया मेकिन इंडिया के तहद बुले ट्रेन प्रोजेक्ट में इस्तेमाल होने वाली तकनीक के कलपूर से भारत में ही तयार किये ज़ाएंगे इस वज़े से देश में सहियों की उत्योग बढ़ेंगे और लोगों को रोजकार भी मिलेगा नई नई तकनीक आने से हमारे देश के इंजिनियर्स को इसको समझने का मौका भी मिलेगा इसके अलावा कर्ज और तकनीक के साथ जापान भारत को बुलेट ट्रेन के संचालन और रख रखाव की ट्रेनिंग भी देगा यानि बुलिट ट्रेन प्रोजेक्ट के जरिये मेक इन इंडिया का भी विस्तार होगा तो वहीं देश में लोगों को नए रोजगार मिलेंगे जिससे देश का विकास होगा बेमिसाल के लिए मिथला से विपन कुमार के साथ एक बेटी अपने होसले से खाम्याबी की एक नई इभारत लिखने में जुटी है उसके ख्वाहिश है कि वो अपनी खाम्याबी के बूते अपने मादरे वतन का नाम रोशन कर सके जी हाँ कैसी एक बेटी कर रही है देश का नाम रोशन देखिए हमारे इस खास रिपोर्ट में आज हम आपको मिलवाते हैं एक ऐसी बेमिसाल बिटिया से जो अपने हुनर से काम्याबी की इभारत लिखने में तलीनता से जुटी हुई है इसके इरादे इतने मजबूत हैं कि वो इस बिटिया को उसके मंज़े तक पहुचाने की कवायद में जुके हुए है आईए आपको भी रूबरू करवाते हैं छोटी उम्र में बड़ा कमाल करने वाली इस बिटिया से आपकी उम्र कितनी है और आपकी उपलब्धी क्या है इतनी छोटी उम्र में आपने कैसे पढ़ाईगी क्या बच्पन से ही पढ़ाई करना अच्छा लगता है मेरा तीन साल के अम्र में मैं पोएम्स और कंट्रीस कैपिटल्स ये सारे मेमरेज कर लेती थी तो ये देखके मेरे पेरेंट्स ने मुझे एंकरेज की और मुझे फोर येर्स में फोर्थ क्लास के सब्जेट समझ पाती थी मैं वैसे मैं 10 क्लास फिनिश कर पाई थी और आपके दूसरे कोशन में जो केल कुद वो बात है मैं सब बच्चे के साथ खेलती और घूमती थी और मैं हर दिन 2 घंटे केलती थी पक्का एक्जाम हो टेस्ट हो कुछ भी हो मैं 2 घंटे पक्का केलती थी कम उम्र में इंजिनिरिंग की पढ़ाय पास करना कैसा महसूस होता है वो बहुत अच्छी तरह सर्प्राइस होते थे कभी भी मैं उनकी चोटी बेहन की तरह देखबाल करते थे मैं जब जॉइन हुई थी तब मुझे गॉर्णमेंट से जीवों आने के लिए 45 डेस लेट हो गया था तो मैं बहुत सारे क्लासेस मिस हो गई थी और वो मुझे एक चोटी बेहन के तरह मुझे स्वागत किये और मुझे नोड्स भी दिये सब अच्छी तरह देखबाल करते थे और फैकल्टी भी मुझे कभी डवट आया तो बहुत अच्छी तरह यूस्ट आंसर में वेरी पेशेंट ली इंजिनियरिंग की पढ़ाई करने का फैसला कब और कैसे लिया 11 और 12 से ही मुझे ये Electrical and Electronics में बहुत इंट्रेस्ट था इसलिए ही मैं वो ब्रांच चुनी और जब हमें कुछ भी सबजेक्ट में इंट्रेस्ट हो तो हम उसे बहुत आसान से पढ़ पाते हैं अगर एक कॉमिक बुक है तो हम उसे उस पे बहुत इंट्रेस्ट मन लगा के पढ़ते तब हमें वो ऐसे ही याद हो जाएगा हम उसके लिए उतना मुश्किल से काम करना नहीं पढ़ता 16 साल की उम्र में इंजिनेरिंग पास करने के बाद क्या जॉब करने का इरादा है? पढ़ाई के अलावा आप क्या करती है? मुझे डोरेमॉन बहुत पसंद है मैं दिन में एक आदा गंटा से गंटा तक पक्का देखती कहीं भी हूँ कभी भी और मुझे हैरी पोर्टर बहुत पसंद है मैं वो सीरीज पढ़ती हूँ और चोटा बीम देखती थी सफलता पाने के लिए कैसे पढ़ाई करने चाहिए? बच्चे के दिमाग से वेरी होता है पर मेरी आइडिया ये है कॉंसेट ये है कि जब भी पढ़ना है तो कॉंसेट समझने चाहिए वो उसमें जो है वो कॉंसेट अगर हम समझ गए तो हम अपने उन तरीके से वो याद कर ले सकते हैं और ये जो भी है उस पर इंटरेस्ट लगाना दिल लगा के पढ़ना और ये राइटिंग पार्ट वो थोड़ा कम करना चाहिए क्योंकि अगर इंपोजिशन वैसे लिखते रहे तो बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा महस 16 साल की उम्र में इंजिनिरिंग की पढ़ाय पास करने वाली ये बिटिया अपने बच्पन को नहीं भूल पाई है तब ही तो वो मौका मिलते ही टीवी सिरियल, मोटू पतलू, डोरेमॉन और काटू देखना और साथ में संगीत सुनना नहीं भूलती है यहां की बोली में रंगोली सात रंग धानी पगडी पहने मोसम है नीली चादर ताने अंबर है नदीस नहरी हरा समंदर है रे सजीला देश रंगीला रंगीला देश मेरा रंगीला उमीदों की कष्टी को डुबोया नहीं करते मंजिल दूर हो तो ठक कर रोया नहीं करते रखते हैं जो दिल में उमीद कुछ पानी की वो लोग जिंदिगी में कभी कुछ होया नहीं करते जी हां आपकी मेहनत और लगन के बदौलत आपकी हर छोटी कोशिश को बुलंदी का जहां मिले और आपकी कोशिश बन जाए जमानी के लिए बेमिसाल इसी दौआ के साथ इस खास प्रोग्राम में आज के लिए मुझे और मेरी पुली टीम को दीजे इजासत नमस्कार आपकी हर आपकी हर दो लुआ हर दो चसने नमस्कार